राम राम किसान भाईयों किसान भाईयों हम आज आपको ओविरान दवा जो की बायर क्राफ साइंस लिम्टेट कंपनी की आती है इसके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि ये किस फसल में और कितनी मात्रा में डाली जाती है किसान भाईयों यदि आपकी किसी भी फसल में लाल मकडी का प्रकोफ हो रहा है जैसा कि आप ये पौधे की पत्यों की निचली सता पर पाई जाती हैं और उनके रस को चूसती रहती हैं जिससे पत्या कमजोड पढ़ने लगती हैं इनकी पहचान करने के लिए वैसे ये तो छोटी छोटी पत्यों की नीचे ला देखेंगे तो पत्ती जाली नुमा दिखाय देने लगती है तो आप समझ जाईए कि आपके फसल में लाल मकड़ी का प्रकोफ हो रहा है और इसकी रूख थाम के लिए आप जो की बायर कंपनी का आता है ओविरान के नाम से इसका एक एमल प्रति लीटर के हिसाब से आप घ तान भाईयों लाल मक्रि के साथ साथ यह का पास की फसलों में इसका उपयोग सफेद मक्ही करोप में होत्य श्रकाव कर सकते हैं इसका जो टेकनिकल डेम है जैसा कि आप देख पारहे हैं इस इस पायरो में इसी फीन बाइस दस्मलो नौ पत्सत एस सी जो की इस दवा के अंदर जो टेक्निकल है उसका नाम है और ये बायर कंपनी की आती है ओविरान के नाम से किसान भाईयों यदि आप लाल मकडी से बहुत जादा प्रिसान है तो आप इसका प्रियोग कर सकते हैं इस का गोल बना कर आप छिरकाव करें छिरकाव करने से आपके फसलों में चाहे जो भी फसलों लौकी है या तरोई है या भंडी की फसल है खीरे की फसल है कपास की फसल है टमाटर की फसल है कोई भी फसल है जिन भी फसलों में आपके फसलों में आप लाल मकडी वा पीली मकडी से परिसान है तो आप इसका एक एमेल प्रत लीटर के हिसाब से घोल बना कर आप छिर्काव करें तो आपके उसमें जो लाल मकडी है वह नस्ट हो जाएगी और आपकी पत्यां जो कमजोर होती है जिसकी वज़ा से पौधों की भोजन बनाने की क्रिया प्रभावित होने लगत सकते हैं और यदि आप इसकी रोग थाम नहीं करते हैं लाल मकडी की तो पौधे नस्ट होने लगते हैं इनकी रोग थाम के लिए किसान बाईयों आप बायर कंपनी का जो विवरान जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिखाए दे रहा है इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं इसका इस कि मैं आपको दिखा रहा हूं यह बायर क्राउप साइंस लिम्टर कंपनी की आती है इसके अलावा आप दोखा धड़ी से बचे और कोई डूब्लीकेट दवा का प्रयोग ना करें यह कांटेक्ट इंसक्टि साइड और एकरी साइड यानिकी मकडी नासक दवा है जिसके प फसल सुरच्छित रह सकती है और आप अपनी फसल को सुरच्छित रखकर आप अपनी फसलों से होने वाले उत्पादन का संपूर्ण लाव ले सकते हैं किसान बाईयों या जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ताकि आपको अग अपनी जानकारी भी आसानी से प्राप्त होती रहें